अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आयशा और आप देख रहे हैं Khabri Meter. तो ख़बरों का आज का सफ़र उस खबर के साथ शुरू होगा जहां एक Passenger ने हवाई जहाज़ में एक Pilot को पीट दिया। जब हवाई जहाज़ का Pilot ये बताने के लिए आया कि हवाई जहाज़ की उड़ान में देरी होगी, तो पिछली सीट पर बैठा एक शख्स उठता है और वो Pilot को पंच मारता है। अब ये वीडियो काफ़ी वायरल है। आज मैं आपको ये बताऊंगी कि हवाई जहाज़ के यात्रियों में इतना गुस्सा क्यों आया और क्यों इन जहाज़ वाले पैसेंजर्स को ट्रेन के यात्रियों से सीखने की ज़रूरत है। लेकिन सबसे पहले आप आज की टॉप न्यूज़ जानिए और आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, राम मंदिर ट्रस्ट ने मंदिर की कुछ नई फ़ोटो जारी की हैं और ये बताया है कि मंदिर में सोने के कुल चौदह द्वार होंगे। राम मंदिर के उद्घाटन में जाने के लिए अब दो शंकराचार्य राजी हो गए हैं। ये दोनों शंकराचार्य कांची मठ और श्रृंगेरी मठ के हैं। इन दोनों शंकराचार्यों ने ये कहा है कि 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के मुहूर्त में कोई खराबी नहीं है और प्रधानमंत्री मोदी को जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं। इस बीच लालू के बेटे तेज प्रताप का भी राम मंदिर को लेकर एक बयान आया है। तेज प्रताप ने ये कहा है कि उन्होंने ख्वाब देखा है जिसमें उन्हें खुद भगवान राम ने ये कहा है कि अयोध्या में जो हो रहा है वो ढोंग है और मशहूर शायर Munawwar Rana की मौत हो चुकी है। उनकी मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई। Munawwar Rana इकहत्तर साल के थे और बाबरी मस्जिद को लेकर आरएसएस के चीफ मोहन भागवत का नया बयान सामने आया है। मोहन भागवत ने बाबरी मस्जिद के बारे में ये कहा है कि बाबरी मस्जिद गुलामी का प्रतीक थी और राम सेवकों अयोध्या में मस्जिद नहीं बल्कि गुलामी के प्रतीक को ढहाया था। आज फिलिस्तीन और इजराइल के बीच जारी युद्ध को 100 दिन पूरे हो चुके हैं। इस युद्ध में अब तक हजारों फिलिस्तीन नागरिक मारे जा चुके हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस युद्ध में दस हज़ार से ज़्यादा बच्चों की मौत हुई है। तो दोस्तों, बात उस वीडियो की हो रही थी जिसका जिक्र मैंने शुरुआत में किया था। अब इस वीडियो पर यह बहस हो रही है कि क्या फ्लाइट में देरी के कारण हवाई जहाज़ के Pilot को पीटा जाना चाहिए या फिर चुपचाप बैठकर फ्लाइट के उड़ने का इंतज़ार करना चाहिए। तो आज आपको इस वायरल वीडियो का सच जानने के लिए मशहूर जर्नलिस्ट Ravish Kumar के विचार सुनने चाहिए, क्योंकि Ravish Kumar ने जहाज़ के Passenger की इस हरकत को बड़ी ही शानदार तरीके से पेश किया है। आज मैं आपको Ravish Kumar के इस इंसिडेंट के बारे में विचार पढ़कर बताती हूँ। रवीश कहते हैं, Passenger का ये तरीका बिल्कुल गलत है। गर्मी हो या सर्दी, लाखों रेल यात्री 10 घंटे से लेकर 15 घंटे की देरी हंसते खेलते झेलते हैं।
कभी उफ तक नहीं करते, ना तो देरी का वीडियो बनाते हैं और ना ही ट्वीट करते हैं। चुपचाप अपने समय को नष्ट होते देखते रहते हैं और खुश रहते हैं। हवाई जहाज़ वालों को भी चार छः घंटे की देरी सहन करने की अब आदत डाल लेनी चाहिए। हवाई जहाज़ वालों को ये पता होना चाहिए कि देश के कुछ इलाकों में कितनी बड़ी संख्या में ट्रेनें कैंसिल होती रहती हैं और अगर उन्हें यकीन नहीं है तो ये गूगल में सर्च भी कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि सारे हवाई यात्री ऐसे नहीं हैं, वो भी रेल यात्रियों की तरह सहना सीख गए हैं, वरना सबके पास फ़ोन है, सब चाहते तो एयरपोर्ट की हालत का ये वीडियो बनाकर ट्वीट कर सकते थे, लेकिन उन्हें पता है कि वो क्यों नहीं कर रहे हैं। मुक्का मारने वाला युवा ज़रूर 2014 के पहले का बचा हुआ एक दो बेसब्र नागरिक होगा। इसे पकड़कर 10 घंटे गोदी मीडिया की स्क्रीन के सामने बिठा देना चाहिए। जब ये गुस्सैल युवा भारत के विकास का विराट स्वरूप देखेगा तो सहनशील हो जाएगा, यानी इसमें रेल यात्रियों की तरह बर्दाश्त करने की क्षमता बढ़ जाएगी। खैर, इस यात्री को ऐसा नहीं करना चाहिए था और अगर Pilot देरी का ऐलान करने की बजाय राम भक्ति से जुड़ा कोई गीत बजा देते तो शायद उनके चेहरे पर जो मुक्का पड़ा है वो नहीं पड़ता, क्योंकि आज के वक्त में अगर आपको देश के नौजवान का गुस्सा शांत करना है तो फिर इससे अच्छा तरीका हो ही नहीं सकता। खैर, आगे बढ़ते हैं और बात गाय की करते हैं। आजकल गाय की चर्चा बहुत हो रही है और ये चर्चा मोदी के वीडियो के बाद तो कुछ और ही ज़्यादा हो रही है। लोग ये कह रहे हैं कि गाय की सेवा करना लोगों को मोदी से सीखना चाहिए, लेकिन मुसलमान है कि मोदी के इस गाय प्रेम से इस खबर को ले आए हैं और ये कह रहे हैं कि आपका गाय प्रेम तो ठीक है, लेकिन इस शख्स का क्या जो गोकशी करके सुकून के साथ पुलिस की गिरफ्त में खड़ा है। अश्विनी सोनी नाम का एक शख्स फिजूल में ही इस पर बेतुके सवाल उठा रहा है और ये कह रहा है कि बरेली में रहने वाली करनी सेना के महानगर के इस अध्यक्ष की जगह अगर कोई मुसलमान होता तो क्या होता। अब आप सवाल पूछ रहे हैं तो मैं इसका जवाब दे देती हूँ। पहली बात तो गोकशी करने वाला मुसलमान यूं पुलिस की मौजूदगी में थाने में खड़ा ही नहीं होता, उसे हिंदू संगठन और गौ रक्षक दल के सदस्य ऑन the spot स्वर्गवासी बना देते और अगर वो बच भी जाता तो पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती और फिर उसका पूरा खानदान गोकशी का हर्जाना भुगत रहा होता, जैसे गुजरात में इस ट्रक ड्राइवर के साथ हुआ है। खबरें यह है कि गुजरात में एक जगह है बनासकांठा। बनासकांठा में एक मुस्लिम ट्रक ड्राइवर चौराहे पर साइड में अपना ट्रक खड़ा करके उसके आगे नमाज पढ़ने लगता है। आसपास के लोग वीडियो बनाते हैं और जब ये वीडियो वायरल होता है तो पुलिस इस ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार कर लेती है। अब बेचारे मुसलमान ये कह रहे हैं कि आजकल हिंदू तो हर जगह भजन कीर्तन करते हैं, उनसे ना तो कुछ कहा जाता है। एक मुसलमान ने अपने ट्रक के आगे बिना किसी को परेशान किए नमाज पढ़ ली तो उसे गिरफ्तार कर लिया गया। ये कहाँ का इंसाफ है?
साहब इंसाफ की बात करना इस देश में अब मुसलमानों को छोड़ देनी चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं और बात Munawwar Rana की करते हैं, जिनकी आज मौत हो चुकी है और लोग अब उनकी कही गई शायरी शेयर कर रहे हैं। आज मैं भी आपको Munawwar Rana का एक शेर सुनाती हूँ। Munawwar Rana की ये वो शायरी है जिसके बाद उन्हें पहचान मिली और वो इस मुकाम तक पहुँचे। तो सुनिए।
किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई। किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई। मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आप भी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं और अगर अब तक आपने Khabri Meter को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। शुक्रिया।